साथियों, स्वागत है आपका सुदृष्टि PCS यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आगामी 20 अगस्त 2021 को होने वाली UPSSSC की पेट परीक्षा के लिए TOP-500 Current Affairs के लिए जो श्रृंखला चल रही है, इसका यह दूसरा भाग है। इसके अंतर्गत मैं आपको कुल 10 भाग में, प्रत्येक भाग में 50 प्रश्न कराते हुए परीक्षा से 2-3 दिन पहले ही आपको कुल जो अति महत्वपूर्ण 500 करंट अफेयर्स के प्रश्न हैं वो उपलब्ध करा दूँगा। आप लोग इसका बार बार रिवीजन करें जिससे आपको प्रश्न कंठस्थ हो जाएँ। चलिए प्रारंभ करते हैं। इसका भाग दूसरा, इसका पहला भाग मैंने अपलोड कर दिया था कल, इसका यह दूसरा भाग है। जिन साथियों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, जिससे कि नए वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए देखते हैं पहला दूसरा भाग। इसका इक्यावन प्रश्न के इक्यावन है, वहाँ पचास प्रश्न हो गए थे। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा भिक्षुओं के लिए कौन सी योजना प्रारंभ की गई है? भिक्षु अर्थात भिखारियों के लिए, तो ये एक योजना प्रारंभ की गई है इस्माइल। तो ऐसे पूछा जा सकता है कि इस्माइल योजना किससे संबंधित है और इस्माइल योजना किस मंत्रालय द्वारा प्रारंभ की गई है। ठीक है, अगला प्रश्न है, देश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट कहाँ बनेगा या कहाँ लगेगा? तो ये लगेगा इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की मथुरा रिफाइनरी में। ये उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ प्रश्न है, इसलिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया के किस शहर को 2032 ओलंपिक खेलों की मेजबानी करने का अधिकार मिल गया है? तो यह मिला है ब्रिस्बेन को 2032 के ओलंपिक खेलों की। इसके अलावा अभी 2020 वाले संपन्न हो गए हैं। 2024 के ओलंपिक खेल जो हैं वो पेरिस में होंगे और 2028 के ओलंपिक खेल जो हैं ये कहाँ होंगे? लॉस एंजल्स में। आप लोग बताइए लॉस एंजल्स कहाँ पर है ये? अगला प्रश्न है, शतरंज की स्पार्क्शन ट्रॉफी किसने जीती? तो ये जीती है विश्वनाथन आनंद ने। प्रश्न संख्या सत्तावन है, हाल ही में विश्व की सबसे उन्नत मिसाइल रोधी प्रणाली एस फाइव हंड्रेड इसका सफल प्रक्षेपण या परीक्षण किसने किया है? तो ये किया है रूस ने। ये सबसे उन्नत मिसाइल रोधी प्रणाली है, एस फाइव हंड्रेड इसका नाम है। अगला प्रश्न है, केरल के किस गांव को पहली, पहले बुक विलेज का खिताब दिया गया है? तो गांव का नाम है पेरुम कुलुम, पेरुम कुलम नाम है इसका और ये कोलम जिले में है। प्रश्न संख्या उनसठ है, प्रजनन दर में गिरावट का सामना कर रहे किस देश के द्वारा विवाह को बढ़ावा देने के उद्देश्य से या उसके, उसके लिए विवाह को बढ़ावा देने के लिए मैच मेकिंग ऐप, यानी जिसमें शादी करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा और जोड़ा बनाने की कुछ ऐसी उसमें एप्लीकेशन में टेक्निक होगी, वो उसका नाम है हमदम, ये लॉन्च किया गया है। ये है ईरान। ईरान द्वारा अपनी प्रजनन दर चूँकि वहाँ गिर रही है तो कुछ सालों बाद ऐसा होगा कि वहाँ पर वृद्धों की संख्या बहुत अधिक हो जाएगी, तो इसके लिए एक हमदम नाम का ऐप लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, मिस इंडिया यूएसए का खिताब किसने जीता? तो इनका नाम है वैदेही डोंगरे ने। प्रश्न संख्या इकसठ है, भारत का पहला स्वदेशी विमान पो, विमान वाहक पोत जिसे 2022 में सेना में शामिल किया जाएगा, तो इसका नाम है आईएनएस विक्रांत। क्या नाम है? INS Vikrant. Smart city award 2020 में शहरी वर्ग में किसे विजेता घोषित किया गया है? तो इंदौर और सूरत को संयुक्त रूप से विजेता घोषित किया गया है। अभी मैंने आपको बताया था यूएस ने यूएस का एक प्रोग्राम है, उसमें इंदौर को जो है एक शहर के रूप में चुना गया है। यूएस का एक प्रोग्राम है, पिछले वाले वीडियो में था। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि वो कौन सी पहल है, यूएस करके कुछ नाम है उसका पूरा, उसकी पहल है, आप लोग बताइए कौन सी पहल है। अगला प्रश्न है, स्मार्ट सिटीज अवार्ड 2020 में राज्यों को, राज्यों की श्रेणी में प्रथम स्थान किसे प्राप्त हुआ है? तो यह प्राप्त हुआ है उत्तर प्रदेश को, और सबसे स्मार्ट केंद्र शासित प्रदेश की श्रेणी में यह प्राप्त हुआ है चंडीगढ़ को। तो चूँकि उत्तर प्रदेश को प्राप्त हुआ है इसलिए प्रश्न महत्वपूर्ण बन जाता है। अगला है, विश्व का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित जीएम रबर का पौधा भारत में कहाँ लगाया गया? तो यह लगाया गया है गुवाहाटी में, और गुवाहाटी असम में है। प्रश्न संख्या पैंसठ है, हाल ही में यानी जून 2021 की बात कर रहे हैं, हाल ही का अर्थ है जून 2021 में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन में शामिल हुआ? ग्रीस। इसके पहले और भी एक मैंने बताया था, एक और देश जो है वो शामिल हुआ है। आप लोग बताइए कि कौन सा देश है जो ये जून में शामिल हुआ है और वो जुलाई में शामिल हुआ है। तो ग्रीस के अलावा और कौन सा देश इसमें अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन में शामिल हुआ है? अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, ठीक है। इंडिया हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में तीन स्थान, तीन शीर्ष स्थान प्राप्त करता राज्य या केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो ये हैं मिजोरम, पंजाब और अंडमान निकोबार। ये तीन शीर्ष स्थान प्राप्त करता है, यानी सबसे ज़्यादा जो हैप्पी जहाँ के लोग अत्यधिक खुश रहते हैं वो तीन राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ये हैं, मिजोरम, पंजाब और अंडमान निकोबार। इसमें उत्तर प्रदेश का स्थान जो है दसवां है, यानी इंडिया हैप्पीनेस रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश का स्थान दसवां है। बताइए कौन सा देश ऐसा है जो अपने अपने देश का, अपने देश के लोगों का जो स्तर है या उनका, उनकी भलाई का एक पैमाना बनाया है, उसने वहाँ की लोगों की खुशी माना है कि वो मानता है कि सुशासन तभी होगा या हम अपनी अच्छा तरीका तभी मान सकते हैं जब हमारे यहाँ के लोग खुश हों। ऐसा देश कौन सा है? वो वास्तव में हैप्पीनेस इंडेक्स जो है वही देश लाया है। चलिए, इंडिया हैप्पीनेस रिपोर्ट के अनुसार देश का सबसे कम प्रसन्न राज्य है, तो अपनी अभी हमने देख लिया सबसे अधिक प्रसन्न मिजोरम है और सबसे कम प्रसन्न छत्तीसगढ़ है, ठीक है। उत्तर प्रदेश का स्थान दसवां है। अगला है, देश में पहली बार मेडिकल ड्रोन डिलीवरी का ट्रायल कहाँ पर हुआ? तो यह हुआ है बेंगलुरु में। प्रश्न संख्या सत्तर है, लंदन के नेचुरल हिस्ट्री संग्रहालय द्वारा प्रकाशित रिपोर्ट के आधार पर दुनिया में सबसे अधिक तितलियों की प्रजातियां किस देश में पाई जाती हैं? तो किस देश में पाई जाती हैं? कोलंबिया में पाई जाती हैं, ठीक है। अगला है, किस राज्य में पहली बार जल पक्षियों की जनगणना भी कराई गई है? तो यह कराई गई है पश्चिम बंगाल में। अभी इसके पहले वाले वीडियो में बताया था कि बंदरों की गणना कहाँ पर कराई गई है, आप लोग बताइए। अगला प्रश्न है, भारत की महिला, पहली महिला क्रिकेट खिलाड़ी जो डोप टेस्ट में फेल होने के बाद चार वर्ष के लिए क्रिकेट से प्रतिबंधित कर दी गई हैं, तो इनका नाम है अंशुला राव और ये मध्य प्रदेश से बिलोंग करती हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न के फ्रांस के उपन्यासकार डेविड डियोप, इनका नाम क्या है देखिए, डेविड डियोप, पहले तो देख लीजिए फ्रांस के हैं। अच्छा, किस उपन्यास के लिए international Booker prize, international Booker पुरस्कार इनको दिया गया है 2021 वाला। इसका पुस्तक का नाम, उपन्यास का नाम है at night all blood is black, ठीक है। किसको मिला है? उपन्यासकार डेविड डियोप को। ये देखिए स्पेलिंग ऐसे लिखी है और ये फ्रांस के हैं। अगला प्रश्न है, किसे अंतर्राष्ट्रीय, किसे संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें सत्र के लिए अध्यक्ष चुना गया है? तो इनका नाम है मालदीव के विदेश मंत्री हैं और इनका नाम है अब्दुल्ला शाहिद।
अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य रेबीज से पूर्णतः मुक्त राज्य घोषित किया गया? तो यह है गोवा है, यानी गोवा जो है अब पूर्ण रूप से रेबीज से मुक्त हो गया है। प्रश्न संख्या छिहत्तर है, किस राज्य में हाल ही में बंदर जनगणना कराई गई? अच्छा, इस वाली पीडीएफ में है। चलिए यहाँ पे देखिए, मैंने इसके पीछे पहले बताया था जलपक्षी की जनगणना पश्चिम बंगाल ने कराई है और बंदरों की जनगणना किसने कराई है? हरियाणा ने कराई है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2021 में शीर्ष देश है। तो सूचकांक से संबंधित एक प्रश्न आता है, मुझे लगा कि एक ही अगर इसकी पीडीएफ बनाएंगे तो उसमें उसमें रोचकता रोचकता समाप्त हो जाएगी, इसलिए मैंने कुछ कुछ मतलब जितनी भी दस पीडीएफ आएंगे इसमें दो दो तीन तीन सूचकांक हर पीडीएफ में डाल दिया करेंगे। जैसे यहाँ पर चार पाँच मैंने लिखे हैं। तो सतत विकास लक्ष्य सूचकांक में शीर्ष देश फिनलैंड है और भारत की रैंक इसमें है 120, यानी 120वां स्थान भारत को प्राप्त हुआ है। अगला है विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2021 में शीर्ष देश है, तो यह है फिनलैंड। देखिए दोनों में फिनलैंड है, सतत विकास लक्ष्य सूचकांक में भी और विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट में भी, और उसमें भारत को 120वां स्थान है, लेकिन प्रसन्नता रिपोर्ट में भारत का एक स्थान है। अगला है वैश्विक शांति सूचकांक 2021 में शीर्ष देश है, तो यह है आइसलैंड। आइसलैंड और भारत को इसमें कौन सा स्थान मिला है? भारत को शांति सूचकांक में एक सौ पैंतीसवां स्थान मिला है। आप लोग बताइए कि शांति सूचकांक जो है इसमें अंतिम स्थान किसको मिला है? आप लोगों ने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि 2021 का जो वैश्विक शांति सूचकांक हुआ है, जारी हुआ है, इसका इसकी रिपोर्ट, इसमें अंतिम स्थान किसको मिला है? चलिए वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2021 में शीर्ष देश है तो आइसलैंड है और भारत को इसमें 140वां स्थान प्राप्त है। अगला है वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2020 के अनुसार सबसे कम भुखमरी वाला देश है, तो यह है बेलारूस। ठीक है, बेलारूस में सबसे कम भुखमरी है और भारत जो है, भारत को इसमें चौरानवेवां स्थान प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश में भारत का एक नया वाणिज्य दूतावास खोलने को मंजूरी प्रदान की है? तो मालदीव में प्रदान की है। देश का नाम मालदीव है और वहाँ का एक अड्डू शहर है, वहाँ पर नया वाणिज्यिक दूतावास खोलने की मंजूरी प्रदान की गई है। अगला है, सोशल मीडिया कंपनी फेसबुक द्वारा भारत में किसे अपना शिकायत अधिकारी नामित किया गया है? तो इनका नाम है स्फूर्ति प्रिया। क्या नाम है? स्फूर्ति प्रिया। प्रश्न संख्या चौरासी है, किस देश के विराचे नेशनल पार्क में गंभीर रूप से लुप्त प्राय भौंकने वाले हिरण देखे गए हैं? तो यह है कंबोडिया। अभी इसके पहले मैंने बताया था कि तितलियों की सबसे अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं, तो वो कहाँ पाई जाती हैं? कोलंबिया में। लेकिन ये जो विराचे नेशनल पार्क है ये कंबोडिया का है और यहाँ पर अभी गंभीर रूप से लुप्त प्राय भौंकने वाले हिरण देखे गए हैं। तो प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है कि विराचे नेशनल पार्क कहाँ है, तो ये कंबोडिया में है। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर पर्वतारोहण से जुड़े हुए दो प्रश्न हैं, महत्वपूर्ण है दोनों। नेपाली पर्वतारोही जिसने दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर सर्वाधिक बार चढ़ने का रिकॉर्ड बनाया है, इनका नाम है कामी रीता शेरपा, ये नेपाल की हैं और इन्होंने इससे पहले सबसे अधिक बार चढ़ने का रिकॉर्ड भी इन्हीं का नाम थे, अर्थात इन्होंने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा है।
और चढ़ाई से संबंधित दूसरा प्रश्न है, हाल ही में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई चढ़ने वाला पहला नेत्रहीन एशियाई, ये महत्वपूर्ण है, नेत्रहीन एशियाई पर्वतारोही बना, तो इनका नाम है झांग होंग और ये चीन के हैं। ठीक है, प्रश्न संख्या सत्तासी है, गुणवत्तापूर्ण पेयजल उपलब्ध कराने वाला देश का पहला शहर बन गया है, तो यह है पुरी, यानी गुणवत्तापूर्ण पेयजल उपलब्ध कराने वाला देश का पहला शहर पुरी बन गया है। और शत प्रतिशत टीकाकरण वाला देश का पहला शहर कौन सा है, आप लोग बताइए। उड़ीसा का ही शहर है, मैंने पिछले वाले वीडियो में बताया था, यदि आपने अच्छे से देखा होगा तो पता होगा। अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक में कितने नए खेल शामिल किए गए हैं? तो चूँकि अभी इसका समापन हुआ है, यहाँ से एक प्रश्न अवश्य आएगा। तो कुल चार खेल समाप्त हुए हैं, कराटे, सर्फिंग, स्केटबोर्ड और स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग, ये कुल चार खेल हैं। प्रश्न में क्या होगा, विकल्प में चार दिए होंगे और उसमें से तीन इसमें से विकल्प उठा लिए जाएंगे कोई, और एक कुछ और अन्य होगा, तो आपको पहचानने को कहा जाएगा बताइए कौन सा खेल शामिल नहीं किया गया है। ठीक है, तो आप चारों खेल अच्छे से देख लीजिए कौन कौन से हैं। आप लोग बताइए कि टोक्यो ओलंपिक में जो इसका प्रारंभ सेरेमनी थी, यानी जो इनॉग्रेशन सेरेमनी थी, उसके लिए उसमें जो है भारत के ध्वजवाहक कौन थे, और अभी जो इसकी क्लोजिंग सेरेमनी थी यानी समापन सेरेमनी जो थी उसमें भारत के ध्वजवाहक कौन थे, दोनों में बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, क्योंकि ये प्रश्न दोनों ही महत्वपूर्ण है कि जब उसका प्रारंभ हुआ था तो उसमें ध्वजवाहक भारत की तरफ से कौन थे और समापन सेरेमनी में भारत के ध्वजवाहक कौन थे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं नवासीवां, केंद्र सरकार ने एक नए मंत्रालय की स्थापना की है, तो इसका नाम है सहकारिता मंत्रालय। प्रश्न संख्या नब्बे है, ट्विटर ने भारत में अपना शिकायत अधिकारी किसे नियुक्त किया है? इनका नाम है विनय प्रकाश। इसके पहले हमने देखा कि फेसबुक ने भारत में अपना शिकायत अधिकारी नियुक्त किया है, उनका नाम है स्फूर्ति प्रिया, और ट्विटर ने किसको किया है? विनय प्रकाश को। प्रश्न संख्या इक्यानवे है, भारत के पहले जैव विविधता उद्यान भारत वाटिका का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये वाटिका का नाम है भारत वाटिका, और ये कहाँ पर इसका उद्घाटन हुआ? ये हुआ है उत्तराखंड में। प्रश्न संख्या बानवे है, भारत के किस शहर की मेट्रो को Japan society of civil engineering द्वारा प्रदत्त outstanding civil engineering achievement award 2020 प्रदान किया गया है? तो यह प्रदान किया गया है दिल्ली मेट्रो को। अच्छा बताइए, मेट्रो मैन ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? कौन ऐसा है जिनका मेट्रो में बहुत अधिक योगदान है, उनका नाम क्या है? चलिए, किस भारतीय पत्रकार को जापान का फुकुओका अवार्ड 2021 प्रदान किया गया? इनका नाम है पी साईनाथ। प्रश्न संख्या चौरानवे है, टोक्यो में होने वाले पैरालंपिक खेलों के लिए भारतीय दल का ध्वजवाहक किसे चुना गया है? तो ये एथलीट हैं मरियप्पन थंगावेलू। ठीक है, ये भारतीय दल की ध्वजवाहक होंगी किसमें? पैरालंपिक में, जो कि टोक्यो में होगा अभी अगस्त सितंबर में। ठीक है, इसमें जो टोक्यो में पैरालंपिक होगा अगस्त सितंबर में, इसमें भारतीय दल की ध्वजवाहक होंगी मरियप्पन थंगावेलू। चलिए अगला है, पेरिस में जून 2021 में हुए तीरंदाजी विश्व कप में एक ही दिन में तीन स्वर्ण पदक जीतकर नया विश्व रिकॉर्ड बनाने वाली तीरंदाज हैं, इनका नाम है दीपिका कुमारी। प्रश्न संख्या छियानवे है, भारतीय मूल का शतरंज खिलाड़ी जो विश्व का सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बन गया है, इनका नाम है अभिमन्यु मिश्रा।
अगला प्रश्न, ये अभिमन्यु मिश्रा वाला प्रश्न इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस प्रकार के जो शतरंज खिलाड़ी होते हैं ग्रैंड मास्टर से जुड़े हुए युवा या नवीनतम या छठवें नंबर के या ऐसे इस प्रकार से प्रश्न आते रहते हैं। आपने देखा होगा, पीछे अगर आपने देखे होंगे रिवीजन वाली सीरीज देखी होगी करंट अफेयर्स की, प्रश्न पत्र हल किए हैं तो आपने देखा होगा कि ऐसे प्रश्न आते हैं। चलिए, पहली आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप 2021, चूंकि ये पहली बार हो रही है आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप, ये 2021 में हुई तो ये पहली है इसलिए महत्वपूर्ण है। किस देश ने जीता इसे? न्यूजीलैंड ने जीता भारत को हराकर। अगला प्रश्न इससे जुड़ा हुआ है, पहले आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप का प्लेयर ऑफ द सीरीज किसे चुना गया है? तो यह चुना गया है केन विलियमसन को। आप लोग बताइए इसमें फाइनल मैच के मैन ऑफ द मैच कौन थे? ठीक है, जो अंतिम मैच हुआ था न्यूजीलैंड और भारत के मध्य, उसमें मैन ऑफ द मैच किसे चुना गया था? और यहाँ पर प्लेयर ऑफ द सीरीज मैंने बता ही दिया, केन विलियमसन को, न्यूजीलैंड के हैं ये। प्रश्न संख्या निन्यानवे है, रूस की अंतरिक्ष एजेंसी इस ये है रॉसकॉसमॉस, इसका नाम देखिए R O S C O S M O S ने किस नाम से अपनी सबसे बड़ी अंतरिक्ष प्रयोगशाला लॉन्च की है? तो इसका नाम है नौका। नौका नाम से इसने अपनी अंतरिक्ष प्रयोगशाला जो कि सबसे बड़ी है इसको लॉन्च किया है। और इस दूसरे भाग का अंतिम प्रश्न है, यानी प्रश्न संख्या सौ, हैदराबाद स्थित ग्रेन रोबोटिक्स द्वारा विकसित भारत की पहली स्वदेशी ड्रोन रक्षा गुंबद है। भारत का पहला स्वदेशी ड्रोन रक्षा गुंबद है, इसका नाम है इंद्रजाल। तो कुल सौ प्रश्न मैंने यहाँ पर पूरे करा दिए, इसके अन्य भाग जल्दी ही अपलोड करते हैं। धन्यवाद।